हलो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपका फिर एक वार श्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे क्लाश 10th साइंस का क्वेशन पी एच इसकिल किसे कहते हैं तो दोस्तो यह क्वेशन इंपोटेंट है इसलिए आप वीडियो में आंत तक बने रहें और चैनल क को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तो आईए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पी एच का फुलवर्म क्या होता है दोस्तो पी एच का फुलवर्म होता है पावर ओफ हाइड्रोजन या पोटेंशल ओफ हाइड्रोजन इसका फुलवर्म होता है दोस्तो सबसे पहले हम जान लेत हैं कि pH scale की कुछ किस ने की थी तो दोस्तो pH scale की कुछ की थी Sorensen नाम के बैग्ग्यानिक ने pH scale की कुछ की थी दोस्तो आएए अब हम इसकी definition के बारे में जानते हैं कि pH scale किसी कहते हैं दोस्तो किसी बिलियन में उपस्तित hydrogen ion की सांद्रता ग्यात करने के लिए एक skill विक्सित की गई जिसे pH scale कहते हैं दोस्तो यह इसकी तरिवासा है कि किसी बिलियन में उपस्तित hydrogen ion की सांद्रता ग्यात करने के लिए एक skill विक्सित की गई जिसे pH scale कहते हैं दोस्तो pH scale 0 से 14 तक की एक skill होती है जिसमें 0 से लेकर 14 तक pH 1 दिये होते हैं दोस्तो जैसा कि आपको डाइग्राम में दिकाई दे रहा है pH skill इस प्रकार की एक skill होती है दोस्तो pH skill यह दर्चाती है कि जिस भी किशी पदार्थ का pH मान यदि सात होता है तो भहे उदासीन होता है और यदि किसी पदार्थ का पीच मान साथ से कम होता है तो बहे अमलिय होता है और यदि किसी पदार्थ का पीच मान साथ से अधिक होता है तो बहे छारिय होता है पीएच इसकेल यही दर्शाती है कि कौन सी चीज अमलिय है और कौन सी चीज छारिय है और कौन सी चीज उदासीन है तो दोस्तो यही प्रकट करती है पीएच इसकेल दोस्तो पीएच इसकेल की सहयता से हम यह ग्यात कर सकते है कि किस चीज का पीएच मान कितना है दोस्तो आईए अब हम जानते हैं कुछ महत्पूर्ण पदार्थों के पीएच मान कितने होते हैं दोस्तो जैसे की सुद्ध जल होता है उसका पीएच मान होता है साथ दोस्तो जैसा कि हमने pH इसकिल में देखा था कि जिस भी पदार्थ का pH मान साथ होता है बहे उदासिन प्रकृति का होता है तो जल का pH मान साथ है मतलब कि सुद्ध जल का pH मान साथ है इसलिए बहे उदासिन प्रकृति का है और दोस्तो इसी प्रकार रक्त का pH मान 7.4 है यानि कि 7 से अधिक है तो भहे चार ये होगा और दोस्तो लार का pH मान 6.5 है यानि कि 7 से कम है तो इसका pH मान 6.5 है तो भहे अमली प्रकृति का होगा इसी प्रकार दूद का पियच मान 6.4 है और सरब का पियच मान 2.8 है और नीबू का पियच मान 2.2 है इसलिए यहें अमली प्रकृति के होगे दोस्तो लार अमली प्रकृति की होगी और दूद सराब और नीबू यह सब अमली प्रकृति के होगे और सुद्ध जल उदासिन प्रकृति का होगा और रत छारीप्रकृति का होगा तो दोस्तो यही indicate करती है PH skill उम्मीद करती हूँ दोस्तो आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो helpful लगी हो तो वीडियो को like कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए Thanks for watching, Thank you